हाय एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट मैथ्स का lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं हमारा नाइन्थ स्टैंडर्ड के लिए मैथ्स सब्जेक्ट का जो पार्ट टू होता है, यानी कि ज्योमेट्री सब्जेक्ट का जो हमारा चैप्टर चल रहा था फ्रेंड, जिसका नाम है चैप्टर नंबर 6 Circle. आज हम इस पर्टिकुलर चैप्टर का लेक्चर नंबर 5 आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट lecture video होने वाला है। तो दोस्तों, आज के दिन जो टॉपिक पढ़ना है हमें, वो बहुत ही बेहतरीन टॉपिक माना जाता है और ये अक्सर ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछते हैं फ्रॉम this chapter. सबसे पहले हम आज आपको सिखाने वाले हैं जो कि है इन सर्कल। ये वर्ड आपने शायद पहले कभी सुना होगा या फिर नहीं भी सुना होगा, तो आज आपको हर एक कंसेप्ट इसका क्लियर हो जाएगा दोस्तों, कोई भी टेंशन लेने वाली बात नहीं है, हर एक चीज आज हम आपके लिए क्लियर करा देंगे। तो इन सर्कल क्या होता है ये मैं आपको पहले बताऊंगा बेसिक चीज से, फिर आपको इसी चीज का एक एग्जांपल भी सॉल्व कराऊंगा कि how can we construct in circle in a real life practical life example. ठीक है, तो बेसिकली इन सर्कल का बेसिक मीनिंग ये होता है कि अगर कोई भी एक ट्रायंगल दिया हुआ है आपको, ठीक है ना, एक कोई भी एक ट्रायंगल दिया हुआ है, या फिर आपको पहले ट्रायंगल को कंस्ट्रक्ट करने के लिए बोला रहेगा, कोई भी एक क्वेश्चन दिया रहेगा जिसमें आपको बोला रहेगा कि ये ट्रायंगल है, इसका ये साइड है, ये एंगल है, आपको एक सबसे पहले ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट कर देना पड़ेगा। लेट सपोज इसका नाम मैं देता हूं ए बी सी, कोई भी एक ट्रायंगल रहेगा। अब ये ट्रायंगल में कंस्ट्रक्ट करने के बाद आपको क्या करना होता है, कोई भी दो एंगल को एंगल बाइसेक्ट करना पड़ता है। जैसे आपने बचपन में एंगल बाइसेक्टर पढ़ा होगा, कोई भी एक एंगल होता है अगर, तो इसका हम लोग क्या करते हैं, यहां से लेके कुछ डिस्टेंस पे यहां पे कट मारते हैं कंपास से, ठीक है ना, आपके, आपके पास कंपास होता है जिसमें एक साइड पेंसिल और एक साइड आपका जो पॉइंट होता है, ठीक है ना, कंपास जिसको बोलते हैं। तो इधर से कट मारो इसको यहाँ पे, फिर यहां से लेके यहाँ पे कट मारो, फिर यहाँ पे जो पॉइंट मिलेगा उसको यहाँ पे कट मारना, यहाँ पे जो पॉइंट मिलेगा यहाँ पे कट मारना, तो एक पॉइंट मिलेगा और ये पॉइंट को ये पॉइंट से डिवाइड करते हैं तो ये क्या हो जाता है, ये एंगल को बाइसेक्ट कर देता है, यानी कि इसको बोलते हैं एंगल बाइसेक्टर। ये आपने शायद सेवेंथ या एट्थ में पढ़ा होगा, I don't know, याद नहीं आ रहा है मुझे, लेकिन आपने ये चीज पहले से पढ़ा होगा। क्लियर है दोस्तों? ठीक है। अब ये जो चीज आपने पहले से पढ़ा हुआ है, अगर मैं बात करूं एंगल बाइसेक्टर जिसको हम लोग बोलते हैं, तो एंगल बाइसेक्टर जो होता है सेम यहां पे अप्लाई करना है, क्योंकि ट्रायंगल्स में तीन एंगल होते हैं, एक ये एंगल है, एक ये एंगल है, एक ये एंगल है। तो ये तीनों में से कोई भी दो एंगल को आपको एंगल को बाइसेक्ट करना होता है। यानी कि हम क्या करेंगे, सबसे पहले लेट सपोज मैं इसको बाइसेक्ट करता हूं, तो इसको बाइसेक्ट करने के लिए अगेन यहां से लेके कुछ डिस्टेंस पे यहां पे एक आर्क मार देने का, यहां से उतना ही डिस्टेंस लेके इतना आर्क मार देने का, दो आर्क मिल गया। अब सेम पॉइंट यहां पे रख लो और वही डिस्टेंस से यहां पे कट मार दो, और यही पॉइंट यहां पे जो डिस्टेंस था यहां पे रख के यहां पे कट मार दो, तो आपको एक क्या मिल जाएगा, पॉइंट मिल जाएगा। ये पॉइंट को आप सीधा सीधा खींच दो लंबा, ये मिल जाएगा आपको एक एंगल बाइसेक्टर। इसको आप लंबा भी खींच सकते हो, बहुत ज्यादा लंबा भी खींच सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये हो गया, सबसे पहले आपने ए एंगल को क्या कर दिया, बाइसेक्ट कर दिया, ठीक है। अब क्या करना है, कोई और एक एंगल ले सकते हैं हम लोग। लेट सपोज मैंने ले लिया बी वाला एंगल, तो बी वाले एंगल को भी सेम यहाँ पे लेके ये पॉइंट से लेके यहाँ पे एक आर्क, यहाँ पे एक आर्क, फिर ये पॉइंट से यहाँ पे एक आर्क, यहाँ से इस पे एक आर्क, ये मिल गया आपको एक और पॉइंट। यहाँ से इसको ज्वाइन कर लो और इसको भी लंबा खींच दो। तो ये जो आप लंबा खींच दोगे तो दो एंगल बाइसेक्टर होने के बाद दो लाइन पे आपको एक इंटरसेक्शन पॉइंट मिलेगा। क्या मिलेगा? एक इंटरसेक्शन पॉइंट मिलेगा। अब वहां पे आपको सर्कल, अपना, अपना क्या बोलते हैं उसको, कंपास लेना है और वो कंपास से आपका एक रेडियस सिलेक्ट करना है जो कि इतना रहेगा, और यहां से रख के आपको एक राउंड मार देना है, यानी कि एक सर्कल ड्रॉ करना है। तो बन जाएगा आपका सर्कल और रेडियस सेंटर रहेगा। ये थोड़ा मेरा टेढ़ा दिख रहा है आपको क्योंकि मैंने हाथ से बनाया, लेकिन एग्जैक्टली बीचों बीच सेंटर रहेगा, क्योंकि वहां से आप डिस्टेंस जब लोगे और यहां से आप पूरा कंप्लीट क्या कर दोगे, एक आर्क मार दोगे, तो आपका बन जाएगा एक सर्कल, ठीक है। और ये सर्कल ये ट्रायंगल के अंदर है, ये सर्कल जो दिख रहा है आपको ये ट्रायंगल के अंदर मैंने बनाया है, इसीलिए इसको बोलते हैं हम लोग इन सर्कल। क्या बोलते हैं दोस्तों? इसीलिए इसको बोलते हैं हम लोग इन सर्कल। अब एक प्रैक्टिकल एग्जांपल आपको कराता हूं सिलेबस का, तो आपको 100% क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले अगेन आपको कोई भी क्वेश्चन दिया रहेगा तो एक रफ डायग्राम ऐसे ड्रॉ कर लो ताकि आपको समझ में आ जाए कि करना क्या है, ठीक है। तो ये तो हो गया हमारा रफ एक डायग्राम। अब मैं आपको एक एग्जैक्टली क्या एग्जांपल है वो मैं आपको एग्जैक्टली कराने की कोशिश करता हूं, ठीक है। तो हमें क्वेश्चन बोला रहेगा इस प्रकार की कंस्ट्रक्ट करो, क्वेश्चन बोला रहेगा यहाँ पे कंस्ट्रक्ट ट्रायंगल, इसका नाम ले लेता हूं मैं पी क्यू आर, ठीक है। एक ट्रायंगल दिया आपको कंस्ट्रक्ट ट्रायंगल पी क्यू आर, जिसमें आपको पी क्यू का जो वैल्यू दिया रहेगा वो दिया रहेगा 6 सेंटीमीटर, ठीक है। पी क्यू एक साइड है कोई तो उसमें पी क्यू का वैल्यू 6 सेंटीमीटर दिया हुआ है। एंगल क्यू जो है एक रहेगा, एक एंगल दिया हुआ है 35 डिग्री का, फिर एक और यहां पे साइड दिया हुआ है क्यू आर जो कि आपको दिया हुआ है 5.5 सेंटीमीटर का, 5.5 सेंटीमीटर का एक साइड देके रखा है। और यहां पे आपको बोला रहेगा, ठीक है, ये क्वेश्चन है हमारा, और यहां पे आपको बोला रहेगा कि ड्रॉ द इन सर्कल, क्या बोला रहेगा, draw the in circle of triangle PQR, यानी कि ये जो ट्रायंगल PQR दिख रहा है इसका आपको क्या ड्रॉ करना है, एक इन सर्कल, यानी कि ट्रायंगल के अंदर आपको एक सर्कल यानी कि इन सर्कल को ड्रॉ करना है। क्लियर है दोस्तों? तो क्वेश्चन I guess आपको समझ में आ गया होगा। अब किस प्रकार इसको आप सॉल्व कर सकते हो, एग्जैक्टली कैसे आप ड्रॉ कर सकते हो वो आपको बनाना पड़ेगा। बस आपके हाथ में क्या होना चाहिए दोस्तों, ये हमारा वीडियो देखने के बाद जरूर से प्रैक्टिस करना। बस आपके हाथ में स्केल, पेंसिल और वो जो कंपास होता है जिससे आप राउंड बनाते हो, राउंडर जिसको बोलते हैं, वो आपके पास होना चाहिए, ज्योमेट्री इंस्ट्रूमेंट्स, और आप इजीली ड्रॉ कर सकते हो। तो सबसे पहले मैं क्या आपके लिए रफ डायग्राम ड्रॉ करता हूं। तो हमेशा एक रफ फिगर जो है वो ड्रॉ करके रखो क्योंकि आइडिया मिल जाता है उससे। तो रफ फिगर में ड्रॉ करूंगा, क्या बोला, एक ट्रायंगल ड्रॉ करने बोला है, तो ट्रायंगल ड्रॉ कर लेंगे, समझ लो ऐसा मैंने ट्रायंगल ड्रॉ कर लिया, ठीक है। एक ट्रायंगल मैंने ड्रॉ कर लिया, छोटा सा आप कहीं पे भी रफ फिगर ड्रॉ कर लो, आइडिया मिल जाएगा। और इसका नाम क्या रखना है मुझे, ट्रायंगल पी क्यू आर रखना है। तो चलो मैंने पी रख दिया, ये क्यू रख दिया, ये आर रख दिया, ठीक है। पी क्यू 6 सेंटीमीटर रहेगा, यानी कि सबसे पहले पी क्यू हम लोग ड्रॉ करेंगे तो वो 6 सेंटीमीटर का हो जाएगा। क्यू एंगल जो है, ये वाला एंगल जो है आपका 35 डिग्री रहेगा, बोल के रखा है, ठीक है। चलो 35 ड्रॉ कर लेंगे, छोटा सा लिख देता हूं क्योंकि हम लोग को यूज होने वाला है। क्यू आर 5.5, यानी कि ये जो डिस्टेंस है ये 5.5 सेंटीमीटर होने वाला है, ठीक है। अब क्या करना है आपको, in circle triangle P Q R में ड्रॉ करना है, ठीक है। तो ये आपका 35 डिग्री है, तो ये आपका आ, कैसे ड्रॉ करेंगे हम लोग? सबसे पहले कोई भी एक एंगल को बाइसेक्ट करेंगे, ठीक है ना, एक एंगल को बाइसेक्ट करेंगे, समझ लो ये एंगल को बाइसेक्ट किया, फिर ये एंगल को भी बाइसेक्ट करेंगे, उसी से जो सेंटर पॉइंट मिलेगा और उसी से हमारा सर्कल बन जाएगा अंदर का, ठीक है। तो ये आपका रफ अपने हाथ से बना लेना और लिख देना ऊपर रफ डायग्राम या फिर रफ फिगर लिख देना, रफ फिगर, तो आपको आइडिया मिल जाएगा। और एक जो चेक करने वाला था उसको भी एक आइडिया मिल जाता है कि हाँ आपको रफ डायग्राम बनाने आता है, और वो रफ डायग्राम देख के अपने रियल लाइफ एग्जांपल में बनाया, ठीक है। तो सबसे पहले अब ये रफ डायग्राम तो हो गया, उम्मीद करता हूं आपको थोड़ा बहुत दिख रहा होगा, नहीं भी दिख रहा होगा कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि दोस्तों ये रफ है, मैंने जानबूझ के एकदम रफ बनाया ताकि आपको थोड़ा सा गंदा दिखेगा वो, ठीक है। लेकिन एग्जैक्ट में कैसे ड्रॉ करेंगे वो मैं आपको बताने वाला हूं। तो एग्जैक्टली कैसे ड्रॉ करोगे, सबसे पहले आपको ट्रायंगल पीक्यूआर को कंस्ट्रक्ट करना पड़ेगा। तो पीक्यूआर को कंस्ट्रक्ट करने के लिए आपको पीक्यू मिलना चाहिए जो कि सिक्स सेंटीमीटर। तो आप क्या करोगे, सबसे पहले एक सिक्स सेंटीमीटर का स्ट्रेट लाइन खींच दोगे, ठीक है। लेट सपोज मैं थोड़ा सा लंबा ले लेता हूं, ये सिक्स सेंटीमीटर का आपने क्या कर दिया, एक स्ट्रेट लाइन ले लिया, जिसका नाम क्या रखना है, पी और क्यू। कितना है ये, सिक्स सेंटीमीटर ड्रॉ कर लिया मैंने, एक स्ट्रेट लाइन स्केल से पेंसिल से ड्रॉ कर लोगे। उसके बाद मुझे पी क्यू सिक्स सेंटीमीटर का फिर क्यू दिया हुआ है थर्टी फाइव डिग्री, ये क्यू है, यहां पे आप प्रोटेक्टर रख लेना, प्रोटेक्टर चांद जिसको बोलते हैं, हाफ सर्कल वाला, यहां पे रखोगे और थर्टी फाइव डिग्री यानी कि एक्यूट एंगल, तो एक्यूट एंगल थर्टी फाइव डिग्री का समझ लो यहां पे आपने बना लिया, तो ये आपका बनेगा थर्टी फाइव डिग्री का एंगल, थर्टी फाइव डिग्री का आपने एंगल बना दिया। और कितना लंबा जाना है मुझे पता नहीं है, क्योंकि एंगल ड्रॉ करने बोला है, थर्टी फाइव मैंने ड्रॉ कर लिया, ठीक है। अब एक चीज बोला है कि क्यू आर जो है फाइव पॉइंट फाइव है, तो ये क्यू होगा और आर भी यही पॉइंट में मिलेगा आपको, क्योंकि ऑब्वियसली लाइन जब खींचा गया है तो उसी पे आर मिलना है। तो फाइव पॉइंट फाइव सेंटीमीटर क्या करना है, आपके कंपास में ले लो या फिर स्केल से ही डायरेक्टली क्या करो फाइव पॉइंट फाइव का मार्किंग कर लो। तो लेट सपोज यहाँ पे समझ लो आ रहा है मेरा फाइव पॉइंट फाइव का मार्किंग, ये जो क्यू आर है ना फाइव पॉइंट फाइव सेंटीमीटर का, उसका मार्किंग यहाँ पे आ रहा है, तो ये पॉइंट आपको मिल जाएगा। ये कौन सा पॉइंट मिल गया आपको, आर का पॉइंट मिल गया, और यहाँ से ये वाले पॉइंट को भी कनेक्ट कर दो, तो यहाँ से आप कनेक्ट कर दोगे, मिल गया, तो बन गया आपका ट्रायंगल। कितना सिंपल है देखो कैलकुलेट करना, ठीक है। तो ये आपने क्या बना दिया, ट्रायंगल बना दिया, पी क्यू और ये R, P Q R triangle बन गया आपका। खत्म हो गया क्या? नहीं, आपको अभी इन सर्कल ड्रॉ करना बाकी है। तो कैसे ड्रॉ करते हैं इन सर्कल, जैसे मैंने आपको बहुत बार बताया कि क्या करना होता है। सबसे पहले कोई भी दो एंगल को सिलेक्ट कर लो और उसके क्या बना दो, बाइसेक्टर्स, एंगल बाइसेक्टर। याद रखना इन सर्कल में, इन सर्कल यानी अंदर वाले सर्कल में होता है एंगल बाइसेक्टर, ये इतना याद कर लो, मेमोराइज कर लो, बाकी खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो ये पी को सबसे पहले डिवाइड करेंगे, यानी कि सबसे पहले आपको कंपास लेना है, यहां से यहां पे एक आर्क कट मारना है, कितना भी छोटा डिस्टेंस ले लो आपकी मर्जी, और उतना ही डिस्टेंस होना चाहिए, जितना आपने इधर कट मारा उतना ही यहां पे भी कट मारोगे, फिर उतना ही डिस्टेंस रखो सेंटर, लेकिन यहां पे लेना, और फिर यहां पे एक आर्क कट मारो, यहां से फिर यहां पे एक कट मारो, तो एक आपको एक पॉइंट मिल जाएगा यहां पे, और ये जो पॉइंट आपको मिलेगा यहां से आपको ड्रॉ कर देना एक स्ट्रेट लाइन, ड्रॉ कर दिया आपने, ठीक है। तो एक एंगल है यानी कि पी एंगल को आपने कट कर दिया, यानी कि एंगल को बाइसेक्ट कर दिया। अब कोई भी एक एंगल और ले लो, जैसे कि मैं क्यू ले लेता हूं, तो क्यू को भी बाइसेक्ट करना है, तो सेम यहां पे मैंने एक आर्क कट मारा, यहां पे भी एक आर्क कट मारा उतना ही डिस्टेंस का, फिर यहां से उतना ही डिस्टेंस पे एक आर्क यहां पे कट मारा, यहां से एक आर्क यहां पे कट मारा, एक पॉइंट आपको मिल जाएगा। और ये पॉइंट को यहां से मैं क्या करता हूं, ज्वाइन कर देता हूं, इसको थोड़ा लंबा खींच देता हूं, ठीक है। तो ये मेरा क्यू एंगल को भी मैंने बाइसेक्ट कर दिया। अब बाइसेक्ट करने के बाद आपको क्या मिलेगा, एक पॉइंट मिलेगा, दोनों जहां पे मिल रहे होंगे दोनों लाइन जहां पे मिल रहे होंगे वहां पे एक पॉइंट मिलेगा, वो बन गया आपका सेंटर पॉइंट। अब सेंटर पॉइंट से जहां पे हमारा ट्रायंगल टच हो रहा है ना, ट्रायंगल जहां पे ट्रायंगल का कोना है टच हो रहा है ना, वहां पे आपका मेजरमेंट लेना है। यानी कि जो कंपास होता है ना, इसको आप बढ़ा सकते हो कम कर सकते हो, ये कंपास को आप बढ़ा सकते हो कम कर सकते हो। तो सेंटर यहां पे रखना है और वो दूसरा पेंसिल जो है उसको यहां पे रखना है। यहां पे मतलब जहां पे आपका ट्रायंगल टच हो रहा है हर साइड में, और टच होना ही चाहिए ऑब्वियसली, क्योंकि आपका ये बराबर बना होगा तो टच होगा। तो यहां पे रखना है, यहां पे आपका पेंसिल आ जाएगा और यहां से एक सर्कल बना देना है और आपका सर्कल बन जाएगा। मेरा टेढ़ा क्यों बन रहा है, हाथ से बना है, लेकिन आप लोग बनाओगे परफेक्टली बनेगा और हर कोने को टच हो जाएगा, इसको भी टच हो जाएगा, इसको भी टच हो जाएगा, इसको भी टच हो जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पे देखो मेरा टच नहीं हो रहा है क्योंकि हाथ से बना है, लेकिन आपका टच हो जाएगा और ये कंप्लीट गोल सर्कल बनेगा, राउंड सर्कल बनेगा आपका। क्यों? क्योंकि आपने परफेक्टली डायग्राम को मेजरमेंट लेके बनाया। हमारे पास इंस्ट्रूमेंट बड़े वाले हैं नहीं, हम हाथ से ही दिखाते हैं आप लोगों को ताकि समझा सकूं। समझाना इंपॉर्टेंट है, करना आपके हाथ में दोस्तों। प्रैक्टिस करोगे definitely you will make this in circle. और ये आपने जो सर्कल बना दिया दोस्तों, इसी को तो हम लोग बोलते हैं इन सर्कल। एंड आपने इतना आसानी से कंस्ट्रक्ट कर लिया, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, in in circle of the circle. And अगर आपको कोई भी एग्जाम में ऐसा कुछ क्वेश्चन पूछता है, लोग इसको छोड़ देते हैं, ऑप्शन में छोड़ देते हैं, यार नहीं बनेगा हमसे, बहुत हार्ड है, लेकिन आप ही बताओ दोस्तों कितना ईजी है। दो या तीन मार्क्स से क्वेश्चन पूछेगा तो आप बना पाओगे कि नहीं बना पाओगे, कमेंट करके बताना दोस्तों। इतना अच्छे से मैंने आपको सिंपल से बताने की कोशिश की है, उम्मीद करता हूं कि हर एक चीज आपको क्लियर हो गया होगा। अब चलता हूं दोस्तों अगला टाइप, ये पढ़ लिया आपने इन सर्कल यानी कि अंदर का सर्कल। अब आपको बताऊंगा बाहर का सर्कल, जिसको बोलते हैं हम लोग सरकम सर्कल, ठीक है, सरकम सर्कल बोलते हैं। वो कैसे कंस्ट्रक्ट करते हैं, सेम ऐसे ही है, लेकिन थोड़ा सा एक चेंजेस है, एक थोड़ा सा डिफरेंस है, वो मैं आपको बता देता हूं ताकि आपको क्लियर हो जाए। एंड फिर आज का लेक्चर को स्टॉप करेंगे एंड जब नेक्स्ट लेक्चर एक लेके आऊंगा, लेक्चर नंबर सिक्स लेके आऊंगा, उसमें हम प्रैक्टिस सेट सॉल्व करेंगे एंड फिर ये चैप्टर को भी खत्म कर देंगे, ठीक है दोस्तों। तो एक और जो टॉपिक हमें पढ़ना है आज का, ये तो मैंने आपको सिखा दिया कैसे हम लोग इन सर्कल को ड्रॉ कर सकते हैं। वैसे एक और बेहतरीन टॉपिक आज हमें पढ़ना है दोस्तों, जो कि मैं आपको बताने वाला हूं, जिसका नाम है सरकम सर्कल, ठीक है। तो वो कैसे करना है ये मैं आपको बता दूंगा, ध्यान से देखिए, हर एक चीज आपको क्लियर करके मिल जाएगी यहाँ पे, तो टेंशन लेने वाली बिल्कुल ही बात नहीं है। ओके, तो क्या नाम है टॉपिक का, सरकम सर्कल, ठीक है। क्या नाम है, सरकम सर्कल, सरकम सर्कल, ठीक है। नाम देखो कितना यूनिक है, सरकम सर्कल, ठीक है। अब सरकम सर्कल का मतलब ये होता है दोस्तों कि अगर आपको कोई भी ट्रायंगल यहाँ पे कंस्ट्रक्ट करने बोला है, let's suppose this is the triangle, एक ट्रायंगल आपको कंस्ट्रक्ट करने बोला है, तो यहाँ पे आपको करना क्या होता है, ट्रायंगल बनाने के बाद लेट्स सपोज आपने ट्रायंगल ड्रॉ कर लिया, उसके बाद आपको क्या करना होता है, यहाँ पे आपको इस बार अभी सरकम सर्कल ड्रॉ करने के लिए आपको एंगल को बाइसेक्ट नहीं करना है, सरकम सर्कल में आपको साइड को बाइसेक्ट करना है। आपको पता है साइड को कैसे बाइसेक्ट करते हैं, समझ लो ये लाइन है, इसको बाइसेक्ट करना है, तो हम क्या करते हैं, मोर देन हाफ डिस्टेंस लेते हैं, ठीक है, यहाँ पे, फिर यहां से ही उतना ही डिस्टेंस यहाँ पे, फिर यहां से इधर पे कट मारते हैं, इधर से इधर कट मारते हैं और ये लाइन मिल जाता है और आपका एंगल साइड जो है बाइसेक्ट हो जाता है। क्लियर है? ये आपने पहले भी बचपन में पढ़ा है, कि मुझे याद नहीं आ रहा कि कौन से स्टैंडर्ड में था, लेकिन सेवंथ या एट्थ में था, ये ऑलरेडी आपने बहुत पहले ही पढ़ के रखा हुआ है, ठीक है ना दोस्तों। तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा, ठीक है ना। और भी बेहतरीन तरीका मैं आपको बता दूंगा, ठीक है ना। ये तो हो गया। वैसे ही आप ऐसे भी आपको दूसरा एक और मेथड है, सेम वैसे ही है, लेकिन थोड़ा सा चेंजेस है इसमें कि आपका समझ लो एक लाइन है, इसको आपको आधा आधा बाइसेक्ट करना है। तो आप क्या करते थे, यहाँ से मोर देन हाफ डिस्टेंस लेते थे, यहाँ पे कट मारते थे, यहाँ पे कट मारा, ठीक है, यहाँ पे कट मारा, उतना ही यहाँ से डिस्टेंस लेके नीचे कट मारते थे। फिर वही डिस्टेंस को रख के, वही डिस्टेंस चेंज नहीं करना है, वही डिस्टेंस को यहाँ पे रख के अब यहाँ पे कट मारो, वही डिस्टेंस को यहाँ पे रख के यहाँ कट मारो, दो पॉइंट मिल जाएंगे यहाँ और यहाँ, और इसको सीधा सीधा स्केल से ज्वाइन कर लो, तो आपका ये दो लाइन है आधा आधा डिवाइड हो गया। इसी को हम लोग साइड बाइसेक्टर या फिर परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बोलते हैं, ये आपने शायद पहले पढ़ा होगा, ठीक है ना। अब इसी चीज का यूज हमें इस ट्रायंगल में होने वाला है। क्या करना है आपको, कोई भी दो साइड ले लो, एक ये साइड है, एक ये साइड है, एक ये साइड है, तीन साइड में से कोई भी दो साइड ले लो। लेट सपोज मैंने लिया एबी का साइड, तो एबी के साइड को यहां यहां आपका कट जाएगा, तो ये इसका आधा हो गया। फिर ये वाला साइड को ले लेता हूं, एसी का साइड ले लिया, यहां पे यहां पे ये भी कट गया। तो जहां पे दोनों मीट हो जाएंगे वहां से आपको क्या करना है, सेंटर मिल गया आपको। अब वहां से आपको बाहर का कोई भी एक वर्टेक्स, यानी ट्रायंगल का कोई भी एक वर्टेक्स, सी ले लो, ए ले लो, बी ले लो, वहां से आपको रेडियस पकड़ना है और यहां से लेके ऐसा आपको सर्कल को ड्रॉ कर देना है, तो आपका सर्कल बन जाएगा। अब ये सर्कल जो बना वो ट्रायंगल के बाहर बन रहा है, दिख रहा है आपको, ये सेंटर जो बन रहा है वो आपके सर्कल जो बन रहा है वो आपके बाहर बन रहा है, यानी कि ट्रायंगल के वर्टेक्स को छूता हुआ जा रहा है, यानी कि ट्रायंगल के बाहर बनता हुआ दिखाई दे रहा है। दैट्स वाई ऐसे टाइप के सर्कल को हम लोग बोलते हैं दोस्तों सरकम सर्कल। क्या बोलते हैं, सरकम सर्कल। तो आपको याद रखना है, इन सर्कल मतलब अंदर सर्कल बनेगा ट्रायंगल के और उसमें एंगल बाइसेक्ट करना है। सरकम सर्कल में आपका ट्रायंगल जो रहेगा उसके बाहर सर्कल बनेगा, इसके लिए सरकम सर्कल बोलते हैं, और इसमें आपके साइड्स को बाइसेक्ट करना है, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर करना है, ठीक है। तो ये हो गया आपका रफ, जो मैंने आपको बताने की कोशिश की है रफली। एक एग्जांपल आपको मैं समझाता हूं, ठीक है, एग्जांपल सॉल्व करेंगे रियल लाइफ, ताकि आपको और डिटेल में क्लियर हो जाए, एंड फिर आज का लेक्चर हम लोग स्टॉप करेंगे, ठीक है दोस्तों। तो चलिए शुरुआत करते हैं। एक एग्जाम्पल मैं आपको कराने जा रहा हूं, यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, ठीक है। तो let suppose I am taking one example here कि आपको बोला बोलेगा एक कंस्ट्रक्ट करने के लिए ट्रायंगल। सबसे पहले यहाँ पे बोला जाएगा कि कंस्ट्रक्ट अ ट्रायंगल जिसका नाम है डीईएफ, एक ट्रायंगल है डीईएफ, जिसमें आपको बोला रहेगा यहाँ पे कि जो साइड डीई है मेरा, डीई का जो साइड रहेगा वो आपको बोल के रखा है कि वो है 4.2 सेंटीमीटर। कितना बोला है, 4.2 सेंटीमीटर का साइड बोला है। एक एंगल दिया हुआ है एंगल डी, इसका साइड एंगल हमें बोल के रखा है 60 डिग्री का। एक और एंगल यहां पे दिया हुआ है जिसका नाम है एंगल ई, वो बोला है 70 डिग्री है, ठीक है ना। दो एंगल और एक साइड दिया है, उससे हम लोग ट्रायंगल को बना लेंगे, ठीक है। और ये बनाना कैसे वो आपको ऑलरेडी आता है, मैं सिखा दूंगा, कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। आपको बस क्या करना है, ड्रॉ करना है circum circle, draw the circum circle, यानी कि ये ट्रायंगल के ऊपर सरकम सर्कल आपको जो है वो ड्रॉ करके दिखाना है। तो कैसे ड्रॉ करोगे, तो सबसे पहले आपको मैं रफ फिगर बनाता हूं, ठीक है। रफ फिगर कैसे बनाएंगे, लेट सपोज एक ट्रायंगल है मेरा डीईएफ, ठीक है, मैं ट्रायंगल बना दूंगा, ये ट्रायंगल है डीईएफ, ये ट्रायंगल बना दिया जिसका नाम है डीईएफ, ये ट्रायंगल बना दिया। अब डीईएफ ड्रॉ करने के बाद आपको कैसे ड्रॉ करना है वो देखो, डीई कितना है 4.2 है, तो ये 4.2 आप सबसे पहले ड्रॉ कर लोगे। फिर E 70 है तो 70 डिग्री यहां से ड्रॉ करके एक लाइन मार लोगे और डी आपका 60 डिग्री है, यहाँ से भी एक लाइन मार लोगे, जहां पे इंटरसेक्ट हो जाएंगे, ठीक है ना, जहां पे इंटरसेक्ट हो जाएंगे वहां पे ये आपको पॉइंट मिल जाएगा, तो आपका ट्रायंगल बन जाएगा, ठीक है, बन जाएगा। अब उसके बाद आपको सरकम सर्कल ड्रॉ करना है, तो पहले ये साइड को मैं बाइसेक्ट कर दूंगा ऐसे, ठीक है ना, बाइसेक्ट हो जाएगा। फिर ये साइड को बाइसेक्ट कर लूंगा, समझ लो इस प्रकार हो रहा है, ठीक है। अब जहां पे वो मीट हो जाएगा ये सर्कल आपको मिल जाएगा, सेंटर मिल जाएगा, और सेंटर से आपको यहां तक का डिस्टेंस लेना है और यहां से आपको एक सर्कल को ड्रॉ कर देना है और आपका बन जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका रफ फिगर। रफ आप ड्रॉ करोगे तो अच्छा रहेगा दोस्तों, रफ भी आप ड्रॉ कर लेना प्रैक्टिस के लिए और एग्जामिनर को दिखाने के लिए कि आपको रफ फिगर ड्रॉ करने आता है, ठीक है। अब चलते हैं रियल लाइफ। रियल में कैसे ड्रॉ करेंगे, सबसे पहले आपको ट्रायंगल ड्रॉ करना है डीईएफ। तो डीईएफ के लिए डीई सबसे पहले पता होना चाहिए जो कि है 4.2। तो आप क्या करो, 4.2 सेंटीमीटर का एक डीई जो है वो ड्रॉ कर लो, डीई, ठीक है। डीई जो है कितना है 4.2 सेंटीमीटर का ड्रॉ कर लो। फिर आपको डी का एंगल दिया हुआ है 60 डिग्री, तो 60 डिग्री ड्रॉ कर लिया, ये समझ लो प्रोटेक्टर रखा यहाँ पे 60 डिग्री का ड्रॉ कर लिया। फिर ई पे प्रोटेक्टर रखो 70 डिग्री का ड्रॉ कर लो, 70 डिग्री का ड्रॉ कर लिया, ठीक है। तो ये बन गया आपका पॉइंट, तो यहाँ पे इंटरसेक्ट हो रहा है, कौन सा पॉइंट आ जाएगा, ये वाला, ये डी है, ये ई है, तो ये हो जाएगा ऑटोमेटिकली एफ। तो आपको पॉइंट मिल गया, आपका ट्रायंगल बन गया डी ई एफ। ये आपका 60 था, ये आपका था 70, 60 70 था, करेक्ट है, क्वेश्चन में दिया हुआ है, ठीक है। अब ये बन तो गया, लेकिन अब नेक्स्ट क्या करना है, नेक्स्ट आपको करना है perpendicular bisector draw. Perpendicular bisector यानी कि कोई भी दो साइड पकड़ लो, मैं ये साइड पकड़ लेता हूं डीई, ये डीई वाला साइड है, इसको पकड़ा। तो क्या करना है, सेंटर से यानी कि ये वाले पॉइंट से मोर देन हाफ, समझ लो अंदाजा से ये इसका हाफ होगा, तो मोर देन हाफ मतलब इससे थोड़ा ज्यादा, इतना डिस्टेंस कंपास में ले लो, यहां पे कट मारो। अब वही डिस्टेंस यहां पे भी कट मारो, ठीक है ना, आर्क कंपास में लेके यहां से यहां पे कट मारा, वही उतना यहां पे कट मारा। अब उसको उठाओ सीधा, चेंज नहीं करना है, हिलाना नहीं है बिल्कुल इसको, ये उतना ही रखना है। अब ई पे रखना है, अब ई पे रखने के बाद यहां पे कट मारो तो ऐसा कट होगा, फिर उतना ही यहां पे भी कट मारो, यहां पे कट होगा। तो ये जो पॉइंट मिलेगा, ये जो पॉइंट मिलेगा, आपके दो पॉइंट्स मिल जाएंगे। और स्केल के हेल्प से आपको क्या करना है, एक सीधा सीधा बस एक लाइन आपको खींच देना है यहां से। तो ये, ये जो, ये जो सेगमेंट है आपका, यानी कि ये जो लेंथ है ना इसका साइड, ये आपका डिवाइड हो गया आधा आधा, ठीक है। ये होता है परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, ठीक है। अब ये डिवाइड होने के बाद आपको क्या करना है, ये सेगमेंट या फिर ये सेगमेंट, दोनों में से कोई भी ले लो, एक कर दिया, दूसरा यहां ले लेता हूं, ये ले लेता हूं। तो सेम इसको भी यहां से लेके समझ लो मैंने मोर देन हाफ लिया, यहां पे कट हो रहा होगा, फिर यहाँ पे कट हो रहा होगा, ठीक है ना। यहाँ पे मैंने अंदाजा से मारा, ऑलरेडी सिखा दिया ना कैसे करते हैं। और समझ लो ये डिवाइड होने के बाद ये ऐसा कुछ आएगा, ठीक है ना, यहाँ पे कुछ ऐसा कट हो रहा होगा। तो जहां पे वो इंटरसेक्ट हो रहे हैं, यानी कि ये लाइन और ये लाइन कहां पे इंटरसेक्ट हो रहे हैं, देखो ये वाले पॉइंट में मिल रहे हैं दोनों, तो ये आपका क्या बन गया, सेंटर बन गया। अब आपको यहां से लेके यहां तक का एफ तक का, या फिर यहां से लेके डी तक का, यहां से लेके ई तक का वर्टेक्स जो है ना इसके, वहां तक का डिस्टेंस लेना आपके कंपास में, और यहां से यहां से ऐसा रख के सर्कल बनाना शुरू करना है। तो सर्कल बनाना शुरू करना यानी कि ये ऐसा जाएगा, ये सर्कल पूरा ऐसा सर्कल कंप्लीट हो जाएगा। तो बन गया सर्कल। मेरा सर्कल तो दिख रहा नहीं है, आप लोग का सर्कल जरूर दिखेगा दोस्तों, लेकिन इसी तरह बनाना है। और ये ट्रायंगल के ये जो सर्कल बना है ये बाहर बना है दोस्तों, दैट्स वाई इस चीज को हम लोग क्या बोलते हैं, सरकम सर्कल। और यही था दोस्तों मेथड जिससे हम लोग बना सकते हैं आपका सरकम सर्कल बहुत ईजी वे में। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि सरकम सर्कल क्या होता है, कैसे ड्रॉ करना है, रफ फिगर वगैरह सब चीज आपको क्लियर हो गया होगा। तो आज का लेक्चर दोस्तों यहीं पे स्टॉप करता हूं दोस्तों। बहुत ही बेहतरीन लेक्चर था आज का, जिसमें आपको in circle and circum circle क्या होता है, कैसे ड्रॉ करना है, हर एक चीज बेसिक पढ़ा दिया दोस्तों। जल्द मिलेंगे हमारे अगले लेक्चर में, लेक्चर नंबर 6 लेके आऊंगा, जो कि इस चैप्टर का आखिरी लेक्चर होगा, और उसी में इस पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर इन सर्कल और सरकम सर्कल दोनों के ऊपर मैं प्रैक्टिस सेट के क्वेश्चंस आपको सॉल्व करा दूंगा, ताकि ये चैप्टर टोटली कंप्लीट हो जाए।
तो ये वीडियो आपको कैसा लगा है दोस्तों प्लीज हमें कमेंट करके बताइएगा, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, यूजफुल लगा है फ्रेंड्स, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोग के साथ, फटाफट से शेयर कर देना। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.